गैंग्स्टर विकास दूबे के भाई दीप्रकाश ने न्यायाले में समर्पड कर दिया है खास बात यह है कि पिछले कई दिरों से पुलिस आरोपी की तलाश कर रही थी बावजूद इसके पुलिस उसे गिरफतार नहीं कर सकी आरोपीत ने चोरी चिपे न्यायाले में आत्म समर्पड कर दिया पुलिस आयुक्त धी के ठाकुर के मुदाबिक दीप्रकाश को पुलिस कस्टडी रिमांड पर लिया जाएगा दरसल आरोपित देप्रकाश 19 दिसंबर को न्यायाले में आत्म समरपड करने पहुंचा था इस दोरान पुलिस को भनक लग गई थी पुलिस को देखकर आरोपित कोट से भाग निकला था आरोपित पर कृष्णा नगर पुलिस ने 20,000 रुपे का इनाम घोशित किया था कृष्णा नगर कोटवाली में आरोपित के खिलाब जाल साजी समेथ अन्य धाराओं में दो FIR दर्ज है आरोपित के सेरेंडर करने के बाद पुलिस की कारिशयली पर कम भीर सवाल खड़े हो रहे है लखनोपुलिस कई महीनों से आरोपित की तलाश में दबिश दे रही थी दीप्रकाश बिकरू कांड के बाद से फरार था राजधानी पुलिस ने शुकरवार को आरोपित के घर की कुरकी की थी इस बीच आरोपित ने कोट में आत्म समरपड की अर्ची टाली थी जिसके बाद पुलिस सक्री हुई थी विकास दुबे पर पांच लाग का इनाम घोशित किया गया था जिसे स्टेफ ने उज्चैन से गिरफतार किया था कानपुर लादर समय स्टेफ की विकास से मुटबेड हो गई थी जिसमें वह मारा गया था पुलिस आयुकत का कहना है कि दीप्रकास से पुलिस कस्टडी रिमांड पर पूश्ताच की जाएगी आरोपी तब तक कहां चिपा था और उसे कौन लोग मदद पहुचा रहे थे इस बारे में भी जानकारी की जाएगी